दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको पढ़ाऊंगा एक बहुत ही फेमस नोवेल जिसका नाम है Mayor of Casterbrige. इसको लिखा था विक्टोरियन नोवेलिस्ट और मॉडर्न पोएट Thomas Hardy ने। दोस्तों, थोड़ी लंबी वीडियो हो सकती है, लेकिन इस पूरी कहानी को मैं इस वीडियो में अच्छे से समझाऊंगा। हो सकता है ये वीडियो थोड़ी लंबी हो, लेकिन आपको सारी डिटेल्स इस वीडियो के अंदर मिल जाएगी। चलिए शुरू करते हैं, मिलता हूं इस वीडियो के एंड।
ये कहानी है 1820 के दशक की गर्मियों की एक शाम। एक आदमी अपनी औरत और एक बच्ची जो कि गोद में थी, दोनों को लेकर पैदल पैदल चलता हुआ वेडन प्रायर्स नाम के एक गांव में पहुंचा। इस आदमी का नाम है माइकल और इसकी बीवी का नाम है सूजन। पूरे रास्ते भर इस औरत और इस आदमी में दोनों में कोई बात नहीं हुई। सूजन बड़ी खूबसूरत है और इसकी बच्ची का नैन नक्श भी बहुत अच्छा है। माइकल इस गांव में काम की तलाश में आया है। इसके पास हाथ का हुनर है। तभी रास्ते में इसे एक औरत मिली। उससे इसने पूछा, कोई काम मिलेगा इस गांव में? तो वो बोली, काम? साल के इस वक्त, साल के इस वक्त तो कहाँ मिलेगा आपको काम? अब उस दिन इस गांव में जानवरों की नीलामी चल रही थी। हर साल एक फंक्शन ऑर्गेनाइज किया जाता था। तो ये दोनों हस्बैंड वाइफ भी पहुंचे वहां पर जहां पर ये नीलामी चल रही थी। तो माइकल सबसे पहले अपनी बीवी और बच्ची को लेकर गया उस टेंट में जहां पर खाना बट रहा था। बहुत सारा खाना था, शराब भी मिल रही थी। और वो औरत जो उसको मिली थी, फॉर्मेटिव वुमन, वो वहां पर रम यानी शराब सर्व कर रही थी। तो ये माइकल शराब देखकर बावला सा हो गया। जरूरत से ज्यादा इसने गटक ली, अपने खाने में मिलाकर शराब पी रहा था। इसका दिमाग घूम गया, पर्सनैलिटी पूरी चेंज हो गई। सुजन बार बार इसको बोले जा रही थी कि सुनो जी, रात को रहने के लिए कोई जगह ढूंढनी पड़ेगी, लेकिन ये बावलों की तरह गांव वालों से ऊट पटांग बातें करने लगा। उसी टेंट में लोगों से दुखी होकर ये बोलने लगा कि मेरे घर वालों ने तो बहुत कम उम्र में मेरी शादी करवा के मेरी जिंदगी बर्बाद करवा दी। तभी अचानक एक आवाज़ आई, तो भाइयों और बहनों, तो अब ये नीलामी खत्म होने वाली है आखिरी घोड़ों के साथ में। ये घोड़े बहुत ही खराब कंडीशन में है, कोई आप में से खरीदना चाहेगा? तभी माइकल मौका देखकर बोला, ये आप लोग बीवियों की नीलामी क्यों नहीं करवाते? कोई इंसान जिसे अपनी बीवी नहीं चाहिए हो और बेचना चाहता हो, क्योंकि मुझे अपनी वाइफ बेचनी है, क्या यहाँ पर कोई है जो उसे खरीदना चाहता है? सूजन ने नशे में बकवास करते अपने पति को कंट्रोल करने की पूरी कोशिश की, क्योंकि उसके लिए ये नई बात नहीं थी। उसका पति पहले भी ऐसे पब्लिक प्लेसेस पर उसका मजाक बनाता रहा है, लेकिन आज तो हद हो गई। ये सचमुच अपनी वाइफ की बोली लगाने लगा। तो भीड़ में से एक इंसान मजाक में बोला कि मैं पांच शिलिंग्स दूंगा। माइकल बोला, बस, अरे थोड़ा दाम बढ़ाओ, मैं इसे पांच गिनीज से कम में नहीं बेचूंगा। अब कोई भी टेंट में मौजूद नहीं था जो पैसा दे सके, क्योंकि सबको ये सिचुएशन मजाक सी लग रही थी। तभी अचानक दरवाजे से एक आवाज आई, मैं तुम्हारी वाइफ को पांच गिनीज में खरीदने को तैयार हूं। और वो आदमी जिसने ये बोली लगाई थी, उस आदमी का नाम था रिचर्ड न्यूसन। ये एक सेलर है, समुद्र में जहाज चलाने वाला। वो सामने आया और टेबल पर अपनी रकम रखी, जिसे देखने के बाद एकदम टेंट में, पूरे टेंट में सन्नाटा छा गया, गंभीर माहौल हो गया। वो आदमी बोला, मैं इस औरत के साथ इसकी बच्ची को भी खरीद लूंगा। सुजन खुद भी इस शराबी माइकल से अलग होना चाहती थी। इसने कहा, अगर तुमने इस पैसे को हाथ लगाया, अपने पति से कहा कि अगर तुमने इस पैसे को हाथ लगाया तो माइकल, मैं मजाक नहीं कर रही, मैं सचमुच इस आदमी के साथ चली जाऊंगी।
इस शराबी ने उसका ऑफ़र एक्सेप्ट कर लिया, उस पैसे को रख लिया। माइकल ने पैसे उठाए और सुजन रिचर्ड न्यूसन के साथ चली गई। जाते जाते वो अपनी शादी की अंगूठी इस माइकल के मुँह पर मारकर गई। माइकल नशे में था, ठीक से समझ नहीं आया उसे कि यह अभी क्या हुआ। भीड़ भी वहाँ से उठ उठकर जाने लगी, माहौल एकदम शांत हो गया। माइकल, जो अभी भी नशे में था, बोल रहा था, मेरी बच्ची क्यों ले गई? वो मेरी बच्ची क्यों ले गई? और ऐसे ही नशे में बोलते बोलते वो टेबल पर सो गया। रात भर वहीं पर पड़ा रहा। सुबह सूरज की रोशनी से जब इसकी आँख खुली तो धुंधला धुंधला सब कुछ इसको याद आया। और जब इसने अपनी वाइफ की वो अंगूठी देखी, जो कि घास में पड़ी थी, तब इसे यकीन हो गया कि वो सपना नहीं, सच था। और इसकी जेब में वो पैसे भी थे। वो उठकर टेंट से बाहर आया। गाँव के सारे लोग अभी भी सो रहे थे। वो वहाँ से पैदल पैदल ही चल दिया। एक मील तक चलने के बाद वो रुका। वो ढूँढने लगा अपनी वाइफ और बच्ची को। उसे गुस्सा आ रहा था अपनी बीवी की बेवकूफ़ी पर कि मैं तो नशे में था, मैं तो नशे में ये वो बकता रहता हूँ, वो तो होश में थी, ऐसे कैसे चली गई किसी आदमी के साथ? लेकिन उसे अपनी गलती का एहसास भी हुआ कि मेरा बर्ताव ठीक नहीं था और उसने उस वक्त कसम खाई कि कैसे भी अपनी बीवी और बच्ची को ढूंढेगा। बहुत भटकने के बाद वो पहुँचा एक गाँव के एक चर्च में, जिसका दरवाज़ा खुला हुआ था। वो अंदर गया और वहीं चर्च में खड़े खड़े उसने गॉड के सामने चिल्लाकर ज़ोर ज़ोर से बोलकर एक कसम खाई कि हाथ से मैं कसम खाता हूँ कि 20 साल तक मैं शराब को हाथ तक नहीं लगाऊँगा। और ज़ोर से बोला कि भगवान, अगर मैं ये कसम तोड़ूं तो अंधा बहरा बना देना मुझे, अगर मैं ये कसम तोड़ूं तो। और फिर से वो अपनी बीवी और बच्ची की तलाश में निकल गया। जगह जगह घूमते घूमते तरह तरह के काम करते कब हफ्तों से महीने गुजर गए और महीनों से साल, इसे पता ही नहीं चला। बहुत ढूँढने के बाद ये आखिर एक सी पोर्ट पर पहुँचा, वहीं आकर थक हार कर इसने अपनी तलाश बंद कर दी। और साउथ में एक टाउन था कास्टर ब्रिज नाम का, वहीं चला गया कि वहीं जाकर अब सेटल हो जाए। अब ये नोवेल जंप करके 18 साल आगे पहुँच गई है। 18 साल गुजर गए इस बात को जब से माइकल ने अपनी बीवी और बच्ची को बेचा था। 18 साल बाद सूजन, जो अब थोड़ी अधेड़ हो चुकी थी, वो अपनी बेटी एलिजाबेथ, एलिजाबेथ जो गोद में थी उसके, अब बड़ी हो गई है, इसके बराबर की हो गई है, उसके साथ उस गाँव वेडन प्रायर्स पे वापस लौटी। सूजन अब बिल्कुल बदल चुकी थी। उसने काले कपड़े डाले हुए थे जो एक विधवा पहनती है, विडो, और उसकी बेटी एलिजाबेथ वो बड़ी और जवान हो गई थी। माँ बेटी एक दूसरे का हाथ पकड़े वेडन प्रायर में पहुँचे, जो कि अब बिल्कुल बदल चुका था। वहाँ चीज़ें अब सस्ते में बोली लगाई जाती थी चीज़ों की, क्योंकि बहुत सारे दूसरे मार्केट्स भी अब खुल चुके थे। ऐसे बिजनेस खत्म हो गया था वेडन प्रायर का इन अट्ठारह सालों में। अब एलिजाबेथ ने एक सही सवाल पूछा कि माँ, हम लोग यहाँ क्यों रुके हैं? तो सुजन बोलती है कि पहली बार मैं तुम्हारे फादर रिचर्ड न्यूसन से यहीं मिली थी। रिचर्ड न्यूसन वो आदमी जो सुजन को अपने साथ खरीद कर लेके गया था। खबर आई कि वो समुद्र में डूबकर मर गया है एक हादसे में। वो अब गुजर चुका है। तभी सूजन अब फ्री हो चुकी है ताकि वो अपने असली हस्बैंड के पास आ सके। और सूजन ने अब तक एलिजाबेथ को ये नहीं बताया कि रिचर्ड न्यूसन उसका बायोलॉजिकल फादर नहीं है। लेकिन एलिजाबेथ का ये सवाल नहीं था, सवाल तो ये था कि मम्मा, हम लोग आखिर यहाँ क्या लेने आए हैं इस गाँव में। सूजन हिचकिचाती हुई बोली कि हम लोग एक रिश्तेदार को ढूँढने आए हैं, मेरे एक रिश्तेदार को, माइकल नाम का। माइकल कौन मम्मा?
है कोई? तभी अचानक सूजन को वहाँ पर कौन दिखता है? वही फर्मेटिव वुमन जो लोगों को अभी भी शराब पिला रही थी, वो अब बहुत बूढ़ी हो चुकी थी। आज भी लोगों को शराब पिला रही थी। एलिजाबेथ वहीं रुक गई, जबकि उसकी माँ सूजन गई उस औरत से बात करने। एलिजाबेथ पीछे खड़ी देख रही थी कि उसकी माँ एक रम पिलाने वाली से बात कर रही। सूजन ने वो रम पीने वाला प्याला उठाया, जिसे देखकर वो बूढ़ी औरत उस प्याले में शराब डालने लगी। सूजन बोली, शराब नहीं चाहिए मुझे। याद कीजिए, इसी शराब की वजह से मेरे पति ने सालों पहले मेरी नीलामी कर दी थी। आप जानती है वो आदमी अभी कहाँ है? उस औरत की इतनी शार्प मेमोरी कि उसको सब कुछ याद था। वो बोली कि पिछले साल आया था वो आदमी। बोली, अगर कोई औरत मेरा पता पूछने आए तो बोलना वो एक टाउन में चला गया है। अब उस टाउन का नाम मुझे याद नहीं आ रहा। अब याद आया? हाँ कास्टर ब्रिज। कास्टर ब्रिज नाम की जगह का पता दे देना, उस औरत ने कहा। और इसके बाद सूजन वापस अपनी बेटी के पास जाकर बोली, चलो, वो रिलेटिव अभी कास्टर ब्रिज में रह रहा है। सूजन ने आज तक इस लड़की को इसके बायोलॉजिकल फादर के साथ जो कुछ भी हुआ उस बारे में कुछ भी नहीं बताया। उस वक्त ये कुछ भी नहीं कर सकती थी। अब जब रिचर्ड न्यूसन मर गया है तो ये फ्री हो गई है अपने असली हस्बैंड के पास जाने के लिए। ये अपनी बेटी को बोली कि वो रिश्तेदार हमारी हेल्प करेगा इस गरीबी से निकलने में। अब सितंबर की एक शाम ये दोनों माँ बेटी पहुँचे कास्टर ब्रिज में, जो एक पुराना सा ओल्ड फ़ैशन गाँव। वहीं दो आदमी बातें करते हुए जा रहे थे माइकल के बारे में। सुजन ने उन दोनों की बातें सुन ली और उनसे पूछा, आप लोग किस माइकल की बात कर रहे हैं? फिर अगला सीन ये था कि एक चर्च के बाहर खुले इलाके में कुछ औरतों से सुजन इंक्वायरी करने लगी। उन औरतों ने इसे देखते ही पहचान लिया कि ये इस गाँव की तो नहीं लगती। तभी इसे कुछ बैंड टाइप की आवाज़ बजने की सुनाई देने लगी। उन आवाज़ों का पीछा करते करते ये दोनों माँ बेटी आ पहुँची कास्टरब्रिज के सबसे बड़े होटल के सामने, होटल गोल्डन क्राउन। वहाँ पर बहुत भीड़ जमा हुई थी। इतनी भीड़ को देखकर सूजन ने अपनी बेटी एलिजाबेथ से कहा कि जाकर इन भीड़ में से किसी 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 एक से पता करो कि यहाँ माइकल हैंचर्ड नाम के आदमी को कोई जानता है क्या। तो एलिजाबेथ ने जाकर वहाँ खड़े एक बूढ़े आदमी से जो कि सीढ़ी पर खड़ा था उससे पूछा। तो वो आदमी एलिजाबेथ से बोला कि हम सब लोग उसी इंसान से मिलने खड़े हैं यहाँ पर, वो सिटी का मेयर है। अब ये बात वाकई बहुत शॉकिंग थी। एलिजाबेथ और उसकी माँ सूजन चढ़कर होटल की खिड़की के अंदर की तरफ़ मेयर का चेहरा देखना चाहती थी। उन दोनों ने देखा। एलिजाबेथ ने पूछा, यही है क्या माँ? सूजन बोली हाँ यही है। माइकल अब बहुत बड़ा आदमी बन गया था, जिसने बहुत अच्छे कपड़े पहने थे। सूजन उसे देखते ही इमोशनल हो गई और नीचे उतर गई और अपनी बेटी से बोली, चल चल यहाँ से। लेकिन माँ, हम लोग तो उनसे मिलने आए ना, देखने में बहुत अच्छे आदमी लग रहे हैं, वो हमारी मदद ज़रूर करेंगे। दरअसल एलिजाबेथ एक्साइटेड थी ये जानने के लिए कि इसकी माँ का एक मेयर के साथ क्या कनेक्शन है। और कमाल की बात ये जो एलिजाबेथ ने नोट की कि उस होटल में मौजूद हर एक शख्स शराब पी रहा था सिवाय मेयर को छोड़कर। मेयर शराब नहीं पी रहे थे। भीड़ में खड़े एक आदमी ने बोला कि हमारे मेयर साहब तो फ़ेमस ही इसलिए है कि वो शराब नहीं पीते, शराब को हाथ तक नहीं लगाते। लेकिन इस साल खराब मौसम की वजह से मेयर साहब की तकलीफें ज़रूर बढ़ गई है। गेहूँ की फ़सल इस साल खराब हो गई है, तो मेयर साहब को अब कोई चाहिए जो इस खराब गेहूँ के नुकसान की भरपाई कर सके। अब होटल में हो रही इसी बातचीत में एक आदमी सामने आता है जो देखने में इस टाउन का तो लग नहीं रहा था। उसने मेयर साहब से मिलने के लिए डायरेक्टली एक लेटर दिया। वो किसी और से नहीं, डायरेक्टली इस टाउन के मेयर से बात करना चाहता था। इस आदमी का नाम है डोनाल्ड फारफ्रे। यह आके माइकल से बात करता है इस टाउन के मेयर से कि किस तरह हम लोग इस साल की खराब हुई फसल को रीस्टोर कर सकते हैं। मेरे पास कुछ टेक्निक्स है। अब एलिजाबेथ इस आदमी को देखकर बड़ा इंप्रेस हो गई। यह आदमी के ऑफर से माइकल चुप हो गया और सोचने लगा। वो आदमी तो वहां से चला गया, लेकिन इसके बाद एलिजाबेथ और सुजन भी उस जगह से उस भीड़ को छोड़कर चली गई एक बड़े से महंगे होटल में। अब कमाल की बात यह हुई कि ये दोनों माँ बेटी जिस रूम में रुकी हुई थी उसके ठीक पास वाले रूम में वो यंग जेंटलमैन डोनाल्ड फारफ्री भी रुका हुआ था। अब उसी रूम में माइकल आया। माइकल और उस यंग जेंटलमैन डोनाल्ड फारफ्री में बातें होने लगी। सीधी सी बात थी कि माइकल को उसका यह ऑफर पसंद आया था और इस बंदे से इतना इंप्रेस हो गया था कि यहाँ पर होटल में उससे मिलने आ गया और उसने अपनी टेक्निक बताई कि कैसे वो गेहूं को रिस्टोर कर सकता है। अब उसके बाद में वो उसके आइडिया से, उस टेक्निक से इतना इंप्रेस हुआ कि उसने उस आदमी को डायरेक्ट ऑफर दे डाला कि मुझे एक बिजनेस मैनेजर की ज़रूरत है, तुम चाहो तो मेरे मैनेजर बन जाओ। लेकिन डोनाल्ड फारफ्री ने मना कर दिया कि सर मैं तो अमेरिका जा रहा हूँ, कल मुझे निकलना है। फारफ्री ने पैसे लेने से भी इनकार कर दिया उसके इस आइडिया के लिए। माइकल फिर से इंप्रेस हो गया कि ये कितना अच्छा आदमी है। वो उससे रिक्वेस्ट करने लगा कि प्लीज़ तुम मेरे बिजनेस मैनेजर बन जाओ। फारफ्री ने फिर मना कर दिया, बोला सर आप शराब पियेंगे? माइकल बोला नहीं मैं शराब नहीं पीता, शराब को हाथ नहीं लगाता। इन दोनों में जो भी बातें हो रही थी दीवार की दूसरी तरफ वो दोनों माँ बेटी सुन रही थी। अब दोस्तों बड़ी सीधी सी बात है कि ये डोनाल्ड फारफ्री इस गांव में रुकेगा क्यों, जब तक इसे रुकने के लिए कोई स्ट्रांग वजह नहीं मिलती। और वो वजह कौन बनी? एलिजाबेथ, जो इस होटल में रह रही थी और फारफ्रे से नज़दीकियां बढ़ा रही थी। तो अब तक हम लोगों ने देखा कि डोनाल्ड फारफ्री नाम के एक कैरेक्टर की एंट्री हुई है इस कहानी में, जो कि जाना जाता है अमेरिका। माइकल उसे बार बार कह रहा है कि रुक जाओ, मेरे मैनेजर बन जाओ, मेरे मैनेजर बन जाओ, लेकिन वो रुकना नहीं चाहता और अमेरिका जाना चाहता है। वो लगभग जाने की सारी तैयारियां भी कर चुका है। अगली सुबह उसने अपना होटल भी छोड़ दिया और जाने के लिए गाड़ी तक में बैठ गया। तभी माइकल इसके पास आया और इसे एक उम्मीद रखकर एक बार फिर से पूछा कि मेरे मैनेजर बन जाओ। और अब की बार कमाल हो गया, फारफ्री मान गया, बोला ठीक है मैं अमेरिका नहीं जा रहा। माइकल का काम हो गया। अब दोस्तों सूजन, जो कि माइकल की वाइफ है, उसने नोटिस किया कि माइकल अनजान लोगों के लिए इतना करता है तो वो अपनों को क्यों नहीं पहचानेगा, कम से कम एक बार तो इससे मिलना चाहिए, अपनी बेटी के लिए ही सही लेकिन मिलना चाहिए। तो सूजन ने अपनी बेटी एलिजाबेथ से कहा कि तुम माइकल के पास जाओ और उसे बोलो कि सूजन इस टाउन में आई है, सेलर रिचर्ड न्यूसन की वाइफ, वो इस टाउन में आई है, क्या तुम उससे मिलना चाहते हो? और बेटी अगर वो पहचानने से इनकार कर दे तो कह देना कि जितना साइलेंटली हम इस टाउन में आए हैं उतना ही चुपचाप यहाँ से चले जाएंगे इसी जगह को छोड़कर। और अगर वो पहचान ले और मुझसे मिलना चाहे तो कहना कोई ऐसा रास्ता निकाले जिससे सूजन उससे मिल पाए। ये मैसेज लेकर सूजन ने अपनी बेटी एलिजाबेथ को भेज दिया। अब एलिजाबेथ उस सुबह निकल गई मेयर से मिलने के लिए। उस समय मार्केट में बहुत भीड़ थी, बहुत भीड़ भड़क्के से निकलती हुई ये पहुंची मेयर साहब माइकल हैंचर्ड के वर्क प्लेस पर। वहां सबसे पूछने लगी कि मेयर साहब कहाँ मिलेंगे, और जैसे तैसे करके ये उसके ऑफिस तक पहुंची।
इसके जाने से पहले एक आदमी जिसका नाम जोब था, वो अंदर गया इससे पहले मेयर से मिलने के लिए। अंदर गया और जाके बोला, मेयर साहब, आपने मुझे इंटरव्यू के लिए बुलाया था, बिज़नेस मैनेजर की पोस्ट के लिए। हैंचेट बोला, माफ़ करना यंगमैन, तुम लेट हो गए, मैंने किसी दूसरे आदमी को काम पर रख लिया। जोब का तो मुँह सा उतर गया, वो मुँह छोटा करके वहाँ से चला गया। उसके जाते जाते इसने, एलिजाबेथ ने उसको नोटिस किया, उसके फेस को। फिर वो उसके जाने के बाद अंदर गई और बोली, सर क्या मैं आपसे बात कर सकती हूँ सर, कोई पर्सनल बात है। माइकल ने एक नज़र उस लड़की की तरफ देखा और उठकर ऑफिस का दरवाज़ा बंद कर दिया। बोलो सर, आपकी एक रिलेटिव है सुजन न्यूसन, वो इस टाउन में आई है, आपसे मिलना चाहती है, सेलर की विडो। अब ये सुनती न जाने क्यों माइकल की साँसें एक बार के लिए थम गई। वो भौचक्का सा हुआ और बोला, सुजन वो जिंदा है? हाँ सर, एलिजाबेथ बोली। तुम कौन हो, उसकी बेटी? हाँ सर, इकलौती बेटी। तुम्हारा नाम क्या है? Christian name? Sir Elizabeth Jane, Elizabeth Jane Newson. ये सुनकर वो उठा और दूसरी तरफ घूम गया क्योंकि उसकी आँखें भर आई थी। उसने खुद को संभाला और पूछा, तुम्हारी माँ ने मेरे बारे में तुम्हें क्या बताया? मतलब मैं कौन हूँ? कुछ नहीं सर, बस इतना बोलती है कि आप हमारे कोई दूर के रिश्तेदार हैं। हैंचेट समझ गया कि इसकी माँ ने इसे अभी तक कुछ नहीं बताया है। चलो बेटी घर चलकर बात करते हैं। फिर वो उसे अपने घर लेकर आया। पूछा, बेटी तुम्हारे फादर कहाँ हैं? तो वो बोली, सर फादर की तो डेथ हो गई। कब? इसने एलिजाबेथ से जितनी इन्फॉर्मेशन हो सकी कलेक्ट करने की कोशिश की। इसके बाद वो बैठकर एक लेटर अपनी वाइफ को लिखने लगा। उसने वो लेटर लिखा और लिफाफे में कुछ पैसे डालकर, पाँच गनीज डालकर एलिजाबेथ के हाथों सुजन को भिजवा दिए। वो लेटर लेकर एलिजाबेथ जब अपनी माँ के पास पहुँची, उस लेटर में लिखा था कि सुजन, आज शाम मुझे द रिंग नाम की जगह पर मिलो। और उसमें शायद वो पैसे इसलिए डालकर भिजवाए थे इस माइकल ने ताकि वो कहना चाह रहा था कि मैं वही रकम वापस देकर अपनी वाइफ को वापस लेना चाहता हूँ। और वो उस शाम द रिंग नाम की जगह पर अपनी वाइफ का इंतजार करने लगा। उसने अपनी रेपुटेशन की खातिर उसे डायरेक्टली अपने घर नहीं बुलाया, बल्कि इस जगह मिलने को बुलाया। सुजन आई। शुरू शुरू में तो दोनों चुप बने रहे, दोनों में से कोई कुछ नहीं बोला। लेकिन फिर हैंचेट ने उसे अपनी बाहों में भर लिया और पहला शब्द जो उसके मुँह से निकला वो था कि सुजन, अब मैं शराब नहीं पीता। उस शाम के बाद से मैंने शराब को हाथ तक नहीं लगाया। मैंने तो सोचा तुम अब इस दुनिया में नहीं हो, तुम क्यों मुझसे इतना टाइम दूर रही? मैं न्यूसन को छोड़ नहीं सकती थी, उसने जवाब दिया। वो बोला, मुझे लगा जैसे तुमने एलिजाबेथ को सच, सब कुछ सच सच बता दिया। मैं नहीं चाहती थी मेरी बेटी को वो सब बर्दाश्त करना पड़े जो मैंने किया। तो हमें आगे भी कोशिश करनी होगी कि उसे सच पता ना चले और मेरी रेपुटेशन भी बनी रहे। इसलिए तुम लोग इस टाउन में एक काम करो, एक कॉटेज ले लो, एक कॉटेज जिसका किराया मैं भर दूँगा। तुम दोनों वहाँ पर रहो, मैं तुमसे मिलने आता रहूँगा, तो मैं कोर्ट करूँगा, तुमसे शादी भी करूँगा और शादी करके तुम दोनों को अपने घर ले आऊँगा। लेकिन लेकिन वेकिन कुछ नहीं, ये सब नेचुरल सा लगेगा, कोई बातें नहीं बनाएगा। बस तुम ध्यान रखना कि उस बच्ची को मेरे सच के बारे में पता ना चले।
उसकी तुम चिंता मत करो, सुजन बोली। और अलग होने से पहले माइकल ने सुजन से पूछा, सुजन, एक आखिरी चीज़, क्या तुमने मुझे माफ़ कर दिया? वो चुप बनी रही और माइकल ने बोला कि मुझे मेरे फ्यूचर के कामों से जज करो, पास्ट के कामों से नहीं। और इसके बाद माइकल जब घर लौटा तो उसने देखा फार फ्री बड़ी लगन से काम कर रहा था, काम में लगा हुआ था। शाबाश फार फ्री, तुम बड़े मेहनती हो। अच्छा छोड़ो ये सब और चलो चलकर कुछ खाते हैं। और फारफ्री इसको मना नहीं कर सकता था, वो चल दिया। माइकल सोच रहा था कि फारफ्री एक अच्छा आदमी है, इसको अपनी फैमिली मैटर्स के बारे में इससे बात करनी चाहिए। उसने पूछा, फारफ्री तुम्हें क्या लगता है मैं शादीशुदा हूँ? उसने दो पल सोचा, बोला, पता नहीं सर, लेकिन यहाँ पर टाउन की बातें सुनकर ऐसा लगता है जैसे आपकी वाइफ गुजर गई है सर और आप अकेले रहते हैं। वो बोला, नहीं, ऐसा नहीं है। और इसके बाद उसने अपनी पूरी स्टोरी फारफ्री को सुनाई, कैसे उसने अपनी वाइफ को बेचा उन्नीस साल पहले, और बोला, उन्नीस सालों तक तो मुझे कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आई कि मेरी वाइफ मेरे साथ नहीं रहती। जितनी तकलीफ आज हो रही है फारफ्री जब वो वापस लौट आई है। तो सर आप फिर से उसे अपना क्यों नहीं लेते? हाँ, मैंने भी यही सोचा, लेकिन ऐसा करने से किसी दूसरी इनोसेंट औरत के साथ गलत होगा। दूसरी इनोसेंट? हाँ फारफ्री, इस बीच मैंने एक दूसरी वुमन के साथ में रिश्ते बनाए थे। मैं एक दूसरी औरत के साथ कांटेक्ट में आया जो मुझे बहुत प्यार करती है। पहले पहले तो मैंने उससे शादी का कोई वादा नहीं किया था, लेकिन जब मुझे यकीन हो गया कि मेरी वाइफ की डेथ हो चुकी है तो मैंने उससे शादी का वादा भी कर दिया। तो अब मैं क्या करूं, मुझे समझ में नहीं आ रहा। मेरी फर्स्ट ड्यूटी तो ये कहती है कि मुझे अपनी वाइफ के साथ में, अपनी बेटी के साथ में होना चाहिए। मुझे भी ऐसा ही लगता है। फारफ्री बोला, तो सर आप बोल दीजिए ना, मैं तुमसे शादी नहीं कर सकता क्योंकि मेरी वाइफ और बच्ची वापस आ गई है। अब दोस्तों यहाँ मैं पर्सनली फील करता हूँ कि माइकल को अपनी घर की बातें, चाहे इसकी खुद की गलती हो, किसी दूसरे आदमी के सामने डिस्क्लोज नहीं करनी चाहिए थी, बाहर के अनजान आदमी के साथ में। यहाँ माइकल ही नहीं, हर किसी पर यह अप्लाई होता है कि अपने घर की बातें कभी भी बाहर के आदमी के सामने डिस्क्लोज मत करो। बाहर का आदमी क्यों आपके घर के मामलों में दखल देगा? माइकल बोला, हाँ तुम सही कह रहे हो, उस बेचारी को कुछ पैसे भी दे दूंगा, उस लेटर में जो कुछ भी उसे लिखना है उसमें तुम मेरी मदद करोगी। फारफ्री, मेरी बेटी को भी मेरे पास के बारे में नहीं पता, तुम्हें मालूम है? फारफ्री बोला कि सर आपको अपनी बेटी को तो कम से कम सच बता देना चाहिए और उससे माफ़ी मांगनी चाहिए, वो आपको माफ़ कर देगी। नहीं फारफ्री, मैंने और सुजन ने फैसला किया है कि हम फिर से शादी करेंगे, नाटक करेंगे शादी करने का और साथ में रहेंगे। वो कम से कम मेरी बेटी बन के रहे, चाहे मेरी स्टेप डॉटर बने, लेकिन बन के मेरी बेटी रहे। अब जैसी प्लानिंग हुई थी, माइकल रोज कॉटेज में सुजन से मिलने जाता था और अपनी वाइफ को बड़ी रेस्पेक्टफुली ट्रीट करता था। अब ये अपना ज़्यादातर टाइम अपनी बीवी और बच्ची के साथ गुजारने लगा और इसका ज़्यादातर काम फारफ्री देखने लगा। अब तो पूरे टाउन में बातें होने लगी थी कि मेयर साहब को एक दुबली पतली सी औरत पसंद आई है जिससे वो रोज़ मिलने जाते हैं। और माइकल ये सब क्यों कर रहा था? क्या वो अपने पाप धोना चाहता था, या इतने सालों बाद उसको अपनी बीवी पर प्यार आ गया था, या फिर अपनी बेटी के लिए?
हाँ, ये तीसरा रीज़न बड़ा स्ट्रांग रीज़न है क्योंकि ये अपनी बेटी से बड़ा प्यार करता है, क्योंकि वाइफ से तो हमने शुरू में ही देख लिया इसको कोई इमोशनल अटैचमेंट रहा नहीं है, तो अब कहाँ से हो जाएगा। और आखिर ऐसे ही नेचुरली इन दोनों ने फिर से शादी कर ली। शादी वाले दिन भी बातें हो रही थी पूरे टाउन में मेयर के लिए कि मेयर साहब ने भी इतने सालों तक तो शादी की नहीं, और अब शादी की तो वो भी इस औरत के साथ में, न जाने इस औरत में, दुबली पतली औरत में क्या पसंद आया। खैर, ये खुशी का दिन था, खूब जश्न मनाया गया, खूब बोतलें खुली और दोनों माँ बेटी खिलखिला उठी जब वो मेयर के घर में दाखिल हुई। माइकल ने उन दोनों के आने से पहले ही उनके लिए कपड़े और जो भी चीज़ें चाहिए थी, खास करके अपनी बेटी के लिए, रख दी। एलिजाबेथ इस घर में आते ही और खूबसूरत हो गई, लेकिन वो एक सिंपल सी लड़की थी, उसे ये सब अमीरी और ऐशो आराम का कोई, उस पर कोई असर नहीं हुआ। और इन दोनों ने यहाँ माइकल के साथ में इस घर में रहना शुरू कर दिया। अब एक सुबह ब्रेकफास्ट के टाइम पर माइकल के मुंह से गलती से अपनी शादी की पिछली कोई बात निकल गई और एलिजाबेथ सामने बैठी थी, वो रूम छोड़कर चली गई। माइकल भूल गया था कि उसने तय किया था अपनी वाइफ सूजन के साथ में कि अब कोई भी पास्ट की बात नहीं निकलेगी, लेकिन वो गलती से निकल गई उसके मुंह से। फिर वो एक दिन सूजन से बोला कि मैं चाहता हूं कि मेरी बेटी के नाम के आगे जो न्यूसन वर्ड लगा हुआ है ये उसे हटा ले, और अपने नाम के आगे असली नाम लगाया जो कि उसका नाम है हैंचर्ड। सूजन पहले पहले तो हिचकिचाई, लेकिन बाद में वो मान गई कि जाकर एलिजाबेथ से बात करूंगी। सूजन ने जाकर बात की कि बेटी ऐसा ऐसा तेरा फादर चाहता है। अब ये खुद बात करने आई डायरेक्टली। इसने पूछा अपने फादर से, क्या आपके लिए मेरा नाम बदलना इतना ज़रूरी है फादर? माइकल को यहां पर अपनी गलती का एहसास हुआ। उसने कहा कि इस मैटर पर हम आगे बात नहीं करेंगे, तुम्हारी इच्छा हो तो बदलना, नहीं इच्छा हो तो कोई ज़बरदस्ती नहीं। और इस बीच फारफ्री इसका सारा काम संभाल रहा था। उसने बिजनेस बढ़ाने के लिए कुछ चेंजेस कर दिए। माइकल पहले अपने बिजनेस में क्या करता था, मुंह से प्रॉमिसेस करता था, हर चीज़ को याद रखता था, लेकिन इसने अब एग्रीमेंट्स बनवाना शुरू कर दिए। और लेजर्स, लेजर्स क्या होते हैं, यानी लेखा जोखा देखने के लिए खाते और बही वगैरह बनाना शुरू कर दिए। एलिजाबेथ फारफ्री को अपने बेडरूम की खिड़की से देखती रहती थी, शायद वो मन ही मन उसे पसंद करती थी। वो नोटिस करती थी, फारफ्री उसे कभी नोटिस नहीं करता, बल्कि उसकी माँ को नोटिस करता था। ये देखकर बहुत ही डिसअपॉइंट हुई वो वो कंफ्यूज थी कि ये मेरी माँ को क्यों देखता है, लेकिन इस बेचारी को क्या पता कि ये क्यों देखता था इसकी माँ को। अब एक दिन एलिजाबेथ और फारफ्री की सीक्रेटली मुलाकात हुई। ये एक्सीडेंटली हुई थी क्योंकि फारफ्री और इसको, एलिजाबेथ को, दोनों को किसी ने लेटर भेजा कि एक शांत जगह पर मिलो। ये दोनों मिले, इन दोनों में बातें होने लगी तो फारफ्री इससे बोला एलिजाबेथ से, शायद कोई चाहता है कि हम दोनों सीक्रेटली मिलें, आप तो स्कॉटलैंड से हैं ना? एलिजाबेथ ने पूछा, कुछ बताइए वहाँ के बारे में। फिर फारफ्री ने देखा कि एलिजाबेथ की ड्रेस पर कुछ मिट्टी वगैरह लग गई थी, अनाज वगैरह, तो वो उसे साफ करने लगा। उसके बाद काफ़ी देर तक बात होने के बाद में एलिजाबेथ वहाँ से चली गई और फारफ्री उसे पीछे से देखता रहा। अब दोस्तों, इस माइकल और फारफ्री की दोस्ती ये अच्छी खासी चल रही थी, लेकिन अब से कुछ नोकझोंक इसमें होने लगी, कुछ डिसएग्रीमेंट शुरू हो गए। बात क्या हुई, शाम के छह बज रहे थे, सारे वर्कर्स के जाने का टाइम हो गया था। माइकल आया और गाली देकर पूछा कि आज भी नहीं आया वो। दरअसल ये एक लड़के के बारे में पूछ रहा था, एबल नाम का जो ड्राइवर था, वो उसको क्या ज़्यादा सोने की आदत थी, उसके कमांडर्स उसे जगाते थे। पिछले हफ्ते भी इसने एक घंटा अपने वर्कर्स को इंतजार करवाया, दो दिन, दो दिन ऐसा हुआ, दो बार ऐसा हुआ। और अगले दिन सुबह छह बजे एबल जब नहीं आया तो छह के साढ़े छह बज गए, तब भागता हुआ आया। हाँफ रहा था। माइकल उस पर चिल्लाया कि अगर तू कल टाइम पर नहीं आया तो खुद तुझे जगाने आऊंगा मैं। एबल ने एक्सप्लेनेशन देने की कोशिश की, लेकिन माइकल ने मना कर दिया, कुछ नहीं सुना। और अब अगले दिन भी ऐसा ही हुआ, सारी गाड़ियां तैयार थी, वर्कर्स चार बजे आ गए थे, लेकिन एबल का कोई नामो निशान नहीं। अब माइकल का गुस्सा सातवें आसमान पर, वो खुद उसके घर पर गया, उस पर चिल्लाया कि अभी की अभी मेरे पहुंचने से पहले अगर तू काम पर नहीं पहुंचा तो काम से निकाल दूंगा। उस यंग ड्राइवर ने अपनी पैंट्स तक नहीं पहनी, वो नंगा ही भागा माइकल से पहले काम पर लौटने के लिए। फारफ्री ने जब देखा कि एक एम्प्लॉय नंगा ही काम पर आ गया है तो उसने बोला कि घर जाके अपनी पैंट्स पहन कर आओ, इंसान की तरह काम पर आओ। माइकल आया और बोला ये कहीं नहीं जाएगा, इसने गलती की है और इसकी सजा है कि ये आज ऐसे ही गाड़ी चलाएगा। फारफ्री बोला सर माफ करना, लेकिन अब आपका मजाक हदें पार कर रहा है, अगर आप इसे कपड़े पहनने नहीं भेजेंगे तो मैं अभी की अभी आपकी नौकरी छोड़कर चला जाऊंगा। माइकल को उसकी ये बात अच्छी नहीं लगी। जब उन दोनों ने प्राइवेटली बातचीत की तो फारफ्री बोला कि सर आप तो एकदम तानाशाह की तरह बिहेव कर रहे हैं। लेकिन माइकल को इस बात का बड़ा हर्ट हुआ था कि फारफ्री ने सारे वर्कर्स के सामने उससे इस तरह बात की थी, उसे नहीं करनी चाहिए थी। मैंने आपको बताया माइकल थोड़ा मूडी टाइप का आदमी है। उस दिन इसका एक, उस दिन इसका दिमाग इतना खराब था, एक वर्कर इसके पास में आया और बोला सर इसका क्या करना है? तो माइकल बोला मुझसे क्या पूछते हो, जाके फारफ्री से पूछो, वो यहाँ का मालिक है ना। अजी अभी तो शुरुआत हुई है, शुरुआत, अभी तो कहानी और ड्रामेटिक बनती जाए। अब दोस्तियां बनती है तो उसी तरह दोस्तियों में कुछ नोक-झोंक भी होती है और ये हम पर डिपेंड करता है कि हम उस नोक-झोंक को नासूर बनाना चाहते हैं क्या। जैसा इस माइकल ने किया, ये अब कटा कटा सा रहने लगा फारफ्री से। वो अब अपना हाथ उसके गले में नहीं डालता था, रात को उसको खाने पर बुलाना उसने बंद कर दिया था। दोनों अब अपने काम से काम रखते थे, दोस्ती अब शायद बीच में रही नहीं थी इनके। एक दिन फारफ्री ने एक सुझाव रखा कि हम लोगों को छोटे-छोटे सेलिब्रेशंस करते रहने चाहिए बीच-बीच में, लेकिन माइकल ने साफ मना कर दिया कि जो भी फंक्शन फारफ्री करने वाला है उसे वो ज्वाइन नहीं करेगा। बल्कि इसने क्या किया, अपना ही कोई अलग से फंक्शन ऑर्गेनाइज करने लगा कि मेरे फंक्शन में फिजिकल एक्टिविटीज होगी, गेम्स होंगी, बॉक्सिंग, रेसलिंग सब कुछ होगा, चाय होगी, सभी के लिए फ्री होगी। और फारफ्री के फंक्शन में कौन जाना पसंद करेगा जो कि एक बकवास से टेंट में है, टेंट में इंडोर फंक्शन, मैं तो आउटडोर करवाऊंगा। लेकिन आखिर जब फंक्शन का दिन आया तो दोपहर के वक्त बहुत तेज तूफान आ गया, बारिश होने लगी, तो माइकल का फंक्शन जो कि आउटडोर रखा गया था वो बर्बाद हो गया। उसने पूरी कोशिश की कि टाउन के लोग उसके फंक्शन में आए, लेकिन सारे लोग तो फारफ्री के फंक्शन में चले गए थे।
उसने क्या किया, सब कुछ बंद किया और घर जाने लगा। रास्ते में उसे दिखा फारफ्री का टेंट, जहां पर डांस हो रहा था। सब लोग डांस कर रहे थे और वहां पर कुछ लोग बातें कर रहे थे कि फारफ्री ने अच्छा किया जो अपना फंक्शन टेंट के अंदर ऑर्गेनाइज किया, बजाय कि माइकल की तरह गलती की आउटडोर रखवा कर। वहां टेंट में सारे लोग फारफ्री की तारीफें कर रहे थे कि माइकल का बिजनेस तो इसने बढ़ा दिया, बढ़ा दिया। और माइकल ये सब देख रहा था, चुपचाप खड़ा हुआ। उसने क्या देखा कि उसकी बेटी, उसकी खुद की बेटी एलिजाबेथ भी इस टेंट में मौजूद थी, जो कि फारफ्री के साथ में डांस कर रही थी। उसने जब अपने फादर माइकल को देखा तो वो उसे देखकर डर गई और साइड में खड़ी हो गई। माइकल को देखकर कुछ लोग उसके पास आकर जमा हो गए, तो माइकल से कुछ सवाल पूछने लगे। तो माइकल ने उससे बोला, उन लोगों से बोला कि मिस्टर फारफ्री का टाइम अब खत्म हो गया है एज अ मैनेजर, अब शायद इनके रिप्लेसमेंट का टाइम आ गया है। इस पर एलिजाबेथ बोली, लेकिन क्यों? तो इस पर फारफ्री बोला कि शायद सर को अब मेरी रिक्वायरमेंट खत्म हो गई है। अब पता नहीं इस माइकल ने गुस्से में बोला या कैसे भी, लेकिन अगले दिन सुबह उठकर ये पछताने लगा कि अब फारफ्री इसकी नौकरी छोड़कर चला जाएगा, क्योंकि जानता था वो यंग मैन जो सोचता है वो करके रहता है। वहां एलिजाबेथ को लग रहा था कि इसने अपने फादर को नाराज कर दिया, क्योंकि ये अब मेयर की बेटी है, फारफ्री जैसे छोटे आदमी के साथ कैसे डांस कर सकती थी। अब एलिजाबेथ को डर था कि फारफ्री नौकरी छोड़ देगा और दूसरे देश चला जाएगा। लेकिन दोस्तों आपको क्या लगता है, ये इंसान नौकरी छोड़ के अब जाएगा? इस टाउन में जहां इसकी इतनी पॉपुलैरिटी बढ़ गई है, इसको बिजनेस करने का यहां पर चस्का लग चुका है, तो ये कैसे इस जगह को छोड़कर चला जाए? ये जाना नहीं चाहता, बल्कि यहीं रहकर सेपरेट अपना इंडिपेंडेंट बिजनेस करना चाहता है। वही बिजनेस जो अब तक ये माइकल के मैनेजर के रूप में करता आया है, अब ये इंडिपेंडेंट रहकर करेगा। माइकल को जब ये पता चला कि ये अब मेरे कंपटीशन में खड़ा होना चाहता है, तो वो गुस्से से भर गया और उसने सोचा कि मेरा बिजनेस तो हाथी है और ये चींटी मेरा क्या बिगाड़ लेगी। मैं मेयर हूं इस टाउन का और अपने करियर में न जाने कितने फारफ्री जैसे लोगों को मैंने देखा है, बहुत आए बहुत गए। और अब इसने अपनी बेटी एलिजाबेथ को भी वार्निंग दे दी कि अब वो उस आदमी से कभी जाकर नहीं मिलेगी, और फारफ्री को भी लेटर भेज दिया कि मेरी बेटी से अब मिलने की जरूरत नहीं है तुम्हें। अब फारफ्री ने जैसा तय किया था अपना बिजनेस सेटल किया, बहुत दूर सेटल किया। उसका कोई इरादा नहीं था कि वो माइकल के कस्टमर्स चुराए। इसने अपने बिजनेस को जितना दूर हो सका उतना दूर सेटल किया। माइकल के घर में अब फारफ्री की कोई बातें नहीं होती थी, इतना जलता था वो माइकल से। इस बीच क्या हुआ दोस्तों, ये सूजन बीमार पड़ गई। ऐसे तो ठीक हो गई। इस बीच माइकल को एक लेटर मिला, न जाने किसका लेटर मिला, वो किसी से मिलने गया, पीछे से सूजन की तबीयत और ज्यादा बिगड़ गई। इसे अंदाजा हो गया था कि ज्यादा टाइम तक ये जिंदा नहीं रहने वाली। इसने क्या किया, माइकल के लिए एक लेटर लिखा। उस लेटर के ऊपर लिखा कि इस लेटर को एलिजाबेथ की शादी के बाद ही खोला जाए, उससे पहले नहीं। एलिजाबेथ पूरी रात अपनी बीमार माँ के करीब ही बैठी रही। उसकी बीमार माँ ने उससे कहा कि बेटी मुझे उम्मीद थी कि तेरी शादी फारफ्री से होगी, लेकिन तेरे फादर का ऐसा रवैया देखकर अब लगता नहीं उससे तुम्हारी शादी होगी। और सुबह होते होते सूजन गुजर गई। सूजन की मौत के बाद जो पैसे माइकल ने उसे भिजवाए थे वो उसके साथ ही दफनाए गए। ये उसी की इच्छा थी। उसकी डेथ के तीन हफ्ते बाद, लगभग तीन हफ्ते के बाद, एक शाम माइकल अपनी बेटी के साथ आग के सामने बैठा था। उसने उस लड़की से उसके फादर रिचर्ड न्यूसन के बारे में पूछा कि वो कैसा बाप था। अब दोस्तों एलिजाबेथ माइकल की उतनी ही केयर करती थी जैसे ये इसका रियल फादर हो। बोली मैं आपके अलावा किसी को भी अपना फादर नहीं मानती फादर।
माइकल ने फैसला किया कि वो इस बच्ची को सच बताएगा कि ये ही इसका बायोलॉजिकल फादर है, रिचर्ड न्यूसन इसका फादर नहीं, आखिर इसको भी सच पता चले। तो ये बता देता है, और शर्म की वजह से तुम्हें आज तक मैंने सच नहीं बताया बेटी। अब जैसे ही पूरी स्टोरी खत्म हुई, एलिजाबेथ को पता चली तो वो रोने लगी। वो बोला, बेटी तुम पूरा टाइम लो ताकि तुम खुद को संभाल सको। उस पूरी शाम एलिजाबेथ अकेली रोती रही, रोती रही। वहां माइकल ऊपर जाकर कोई पेपर ढूंढने लगा ताकि वो प्रूव कर सके कि एलिजाबेथ उसकी ही बेटी है बायोलॉजिकली। तभी उसे सूजन का लिखा हुआ एक लेटर मिलता है, वही लेटर जो मरने से पहले सूजन ने उसके लिए लिखा था। उसमें ऊपर लिखा था कि एलिजाबेथ की शादी के बाद ही इस लेटर को खोला जाए, उसकी शादी से पहले इस लेटर को मत खोलना। लेकिन माइकल है सदा से उतावला, उससे सब्र नहीं हुआ। आखिर उसने वो लेटर खोल लिया। उसमें उस लेटर में सुजन ने क्या लिखा था कि एलिजाबेथ एक्चुअली एलिजाबेथ नहीं है। बचपन में जो बच्ची इसके साथ में थी वो माइकल की बेटी थी, बल्कि वो बच्ची तो रिचर्ड न्यूसन को जब इसने बेचा था अपनी वाइफ और बेटी को, उसके तीन महीने बाद ही गुजर गई थी। और ये जो एलिजाबेथ है इसका असली फादर रिचर्ड न्यूसन है, यानी ये सुजन की दूसरी बेटी है। इसको सुजन ने अपनी पहली वाली बच्ची का नाम एलिजाबेथ दिया। इस लड़की का नाम पहली वाली बच्ची के नाम पर रखा गया। ये पढ़कर इसे झटका सा लगा। घंटों तक ये रूम में अकेला बैठा रहा और इसे अब समझ में आया कि सुजन आखिर क्यों एलिजाबेथ का लास्ट नेम बदलने में नखरे दिखा रही थी। वो चोरी छुपे उस रात एलिजाबेथ के कमरे में गया और जाकर देखा कि वाकई काफ़ी हद तक उस लड़की का चेहरा रिचर्ड न्यूसन से मिलता था, उससे नहीं। वो गुस्सा हो गया कि अगर मुझे ये लेटर ना मिलता तो इस लड़की को मैं अपनी बेटी मानता रहता। उस शाम ये अकेला भटकता रहा, सड़कों पर निराश था, अपने हालातों को रो रहा था। अगले दिन सुबह एलिजाबेथ ने उसे माफ़ कर दिया था। प्यार से अपने फादर को ट्रीट करने लगी। उसने अपने फादर को गले लगा लिया और उस पल को माइकल फील करने लगा जिसका ये कितने लंबे टाइम से इंतजार कर रहा था। आखिर वो पल आया तो कैसे? उसने सूजन से दोबारा शादी अपनी बच्ची को पाने के लिए ही तो की थी, लेकिन किस्मत खेल गई इस बेचारे के साथ। अब उसका बिहेवियर सडनली अपनी बेटी के लिए चेंज हो गया था। एक शाम पहले वो जितना वार्म था अपनी बेटी के लिए, आज सुबह उतना ही कोल्ड हो गया था। उसे परायो जैसा बर्ताव करने लगा, बात बात पर उसे फटकारता था कि कैसा लो क्लास का बिहेवियर कर रही हो। वो खुद को इंप्रूव करने की कोशिशें करती रहती थी कि मेयर की डॉटर है, वैसे ही बिहेव कर सके ताकि इसके फादर इससे खुश रहे। एक शाम तो किसी आदमी के सामने एलिजाबेथ की गंदी हैंडराइटिंग देखकर इसने उसे सुना दिया। वो बेचारी कोशिशें करती रहती थी कि जितना हो सके सारा काम खुद करे, नौकरों को परेशान नहीं करती थी। और उस बात पर भी वो गुस्सा हो जाता था कि खुद को इतना क्यों गिरा रही हो। वो खाने की टेबल पर अकेले उसको छोड़कर चला जाता था। उस टाइम वो अकेली बैठी बैठी लेटिन सीखती रहती थी। अकेलापन उसे खाया जाता था। वो बाहर जाकर पारफी से मिल भी नहीं सकती थी जिसे वो पसंद करती थी। अब सर्दियों का मौसम आया और ये अपनी माँ की कब्र पर जाती थी। वहां इसे एक औरत मिली। वो औरत वेल ड्रेस थी, अच्छी खासी ड्रेस पहन रखी थी। उससे इसकी बात हुई और ये वापस घर आ गई।
घर आकर देखा तो इसके फादर निराश सा बैठा हुआ था, क्योंकि अब उसका मेयर का टाइम भी खत्म होने वाला था और शायद अब सब लोग फारफ्री को नया मेयर सेलेक्ट करने की सोच रहे हैं। वो अब इतना निराश हो चुका था अपनी ज़िंदगी से कि वो अपनी बेटी से छुटकारा पाने के लिए अब तो वो चाहता था कि फारफ्री आए और एलिजाबेथ को यहाँ से ले जाए। कुछ समय पहले जब ये अपनी बेटी समझता था एलिजाबेथ को, तो ये चाहता था कि फारफ्री इसके आसपास भी ना भटके। अब ये चाहता था कि फारफ्री आए और इसकी बेटी को ले जाए। यहाँ एलिजाबेथ अपनी माँ की कब्र पर हमेशा विजिट करती थी, सोचने लगी कि काश मैं भी अपनी माँ के साथ मर जाती। हाँ, एक औरत इसे बार बार मिलती थी। अब ये औरत कौन थी? यह औरत शायद जानती थी इसकी लाइफ के बारे में, इस माइकल की लाइफ के बारे में, इसकी मरी हुई माँ के बारे में। और उस औरत ने इसे इन्वाइट किया कि आओ तुम मेरे साथ मेरे घर चलो। एलिजाबेथ को ये तुरंत नहीं ले गई अपने साथ में, बल्कि उस लेडी ने एलिजाबेथ को सोचने का टाइम दिया। तो आखिरकार कौन थी ये औरत? एलिजाबेथ चाहती थी कि ये अपने फादर की पहले परमिशन ले ले, लेकिन हमको पता है कि अब माइकल को कोई फर्क नहीं पड़ता कि लड़की जिए या मरे। उसने साफ अपनी बेटी से कह दिया था कि तुम्हारे साथ कुछ भी उल्टा सीधा हुआ तो उसके लिए तुम खुद जिम्मेदार रहोगी, मैं नहीं। लेकिन ये बेचारी जाती जाती वादा करके गई अपने फादर से कि फादर आपको जब भी मेरी जरूरत पड़ेगी मैं लौट आऊंगी। और ये जाकर उस लेडी के साथ रहने लगी। अब दोस्तों ये लेडी कौन थी? ये लेडी थी लुसेटा। लुसेटा वही जिसका माइकल के साथ कभी अफेयर था। आपको याद होगी वो लेडी जिसके साथ माइकल का अफेयर था, इसने बताया था फारफ्री को कि एक इनोसेंट लेडी के साथ गलत होगा। ये वो इनोसेंट लेडी थी। ये एलिजाबेथ जब तक लुसेटा के साथ रह रही थी तब तक माइकल लुसेटा से मिलने नहीं आया। आखिर लुसेटा ने भी एलिजाबेथ को अपने घर से निकाल दिया और माइकल को लेटर लिखा कि अब तुम्हारी बेटी यहां से भी चली गई है, मैं उसको अपने साथ नहीं रख रही हूं, तुम आ सकते हो यहां पर। अब हुआ क्या दोस्तों, बड़ी कमाल की चीज हुई कि ये माइकल तो यहां पर नहीं आया, बल्कि ये फारफ्री यहां पर आ पहुंचा। शायद ये एलिजाबेथ से मिलने आया था। इसने अच्छे खासे कपड़े पहन रखे थे, काफी हैंडसम लग रहा था। यहाँ एलिजाबेथ से शायद मिलने आया था। कहानी में ट्विस्ट ये आता है कि इस आदमी में कुछ तो ऐसा था जो लुसेटा को बहुत पसंद आया और सडनली उसकी तरफ ये अट्रैक्ट हो गई। लुसेटा ने इस लड़की एलिजाबेथ को अपने साथ रखा ही इसलिए था ताकि इसके बहाने माइकल भी इससे मिलने आता रहे। माइकल अपनी बेटी से मिलने आएगा तो मुझसे भी मिलेगा। पहले पहले तो इसका मकसद यही था, लेकिन मैंने आपको बताया लुसेटा का भी दिल फारफ्री पर आ गया है। और एलिजाबेथ को भी ज़्यादा टाइम नहीं लगा ये समझने में कि लुसेटा अपने सेल्फ इंटरेस्ट के लिए उसे अपने पास रखकर बैठी है, वो कोई उसकी सच्ची दोस्त नहीं जैसा उसने शुरू में उसको दिखाया था। और फारफ्री भी अब बदल चुका था, वो वो इंसान नहीं था जिसके साथ कभी इसने डांस किया था। वह माइकल को समझ में आ गया था, अब उसके बुरे दिन शुरू हो गए थे, तो उसको समझ में आ गया था कि लुसेटा को इग्नोर करने से कुछ नहीं होगा। इसने डायरेक्टली जाकर उससे बात की कि लुसेटा चलो चलकर शादी कर लेते हैं। तो लुसेटा बोली तुम जल्दी कर रहे हो। वो बोला चुपचाप कर लेंगे, किसी को पता भी नहीं चलेगा। तो वो बोली चुपचाप क्यों कर लेंगे, कोई चोरी कर रहे हैं क्या? करूंगी तो सबके सामने करूंगी, ऐसे चुपचाप नहीं करूंगी। माइकल ने उससे पूछा तुम आजकल मुझे टाइम क्यों नहीं देती? जब वो वहां से चला गया तो इसने पीछे से क्या सोचा कि मैं कोई नौकर थोड़ी हूं इसकी जो खुद को इसके साथ बांध लूंगी। एलिजाबेथ को साफ दिख रहा था कि इसका फादर और फारफ्री दोनों लुसेटा के पीछे बावले हुए जा रहे हैं और ये तो उन दोनों के लिए जैसे गायब सी हो गई है। फारफ्री का तो चलो मानते हैं वो कौन ही लगता है इसका, लेकिन दुख इसे इस बात का होता है कि इसका खुद का फादर इसे नेग्लेक्ट करता है। यहाँ इस नोवेल में एक लाइन है जो बड़ी सच्ची है।
कि औरत की किस्मत कुछ ऐसी है कि उसे उन चीज़ों के लिए भी माफ़ी मांगनी पड़ती है, उन चीज़ों के लिए भी झुकना पड़ता है जो उसने नहीं की। अभी तक माइकल को पता नहीं कि लोसेटा फारफ्री को पसंद करने लगी है। एलिजाबेथ चाहे तो अपने फादर को ये सब कुछ बता सकती है और अभी हंगामा खड़ा हो जाएगा, लेकिन ये चुप बनी रहती है और चुपचाप खड़ी होकर के सारा खेल देख रही है। माइकल क्या करता है, अपना एक नया मैनेजर अपॉइंट करता है जोब को। जोब वो ही जो इससे पहले मैनेजर का काम मांगने आया था, मैंने आपको बताया था। उसको इसने काम पर रख लिया और बोला हमें कुछ ऐसा करना होगा जिससे फारफ्री इस बिजनेस से बाहर हो जाए। और जोब तो फारफ्री से नफरत करता ही था, जो पहले इसकी जॉब खा गया था। तो ये रेडी हो गया कि सर हम कुछ ऐसा करेंगे ताकि ये बिजनेस से बाहर हो जाए। एलिजाबेथ को ये आदमी जोब कुछ ठीक नहीं लगता था, लेकिन माइकल अपनी बेटी की बिल्कुल नहीं सुनता था। वो बोलता था चुप बनी रहो। अब क्या हुआ, उस साल मौसम कुछ खराब खराब सा लग रहा था, खराब चल रहा था, ठीक नहीं लग रहा था। तो माइकल और जोब ने सोचा कि ये अच्छा मौका है फारफ्री को बिजनेस से बाहर करने का। है कि कास्टरब्रिज और इसके आसपास के गांव के सारे किसान पूरी तरह से मौसम पर डिपेंड करते हैं। तो एक काम करते हैं, पता करते हैं कि इस साल मौसम कैसा रहेगा। तो ये गए एक हर्मिट के पास, एक साधु के पास, जो मौसम को लेकर प्रेडिक्शंस करता था। वो बोला कि इस साल लास्ट फोर्टनाइट अगस्त के महीने में बारिश बहुत ही खतरनाक होने वाली है। तो माइकल ने क्या किया, इस प्रेडिक्शन को एक हथियार मानते हुए, सच मानते हुए उसने बहुत सारा अनाज एडवांस में खरीद लिया कि अब इसे प्रॉफिट में बेचूंगा, यानी कि जमाखोरी। मतलब खराब मौसम का मतलब खराब खेती, अनाज बचेगा नहीं, प्रॉफिट में बेचूंगा, जमाखोरी करूंगा। लेकिन ऐसा हुआ नहीं, बारिश तो हुई ही नहीं, मौसम एकदम साफ बना रहा और अनाज का दाम गिर गया। तो सोचा था उससे उल्टा, और अनाज इसने इतनी क्वांटिटी में खरीद लिया था कि इसे डर था इसके सड़ने से पहले अगर इसको बेचा नहीं तो और लॉस में चला जाऊंगा। तो इसने सस्ते दामों में अनाज बेच दिया, बहुत भारी नुकसान हुआ इसको। और इसका सारा अनाज किसने खरीदा? फारफ्री ने। अब ये सब का जिम्मेदार अपने मैनेजर जॉब को मानता था, जॉब को मान रहा था। इसने उसको गाली दी, इसने उसको अपने काम से निकाल दिया और सारा अनाज जो फारफ्री ने खरीदा था कम दामों पर, फिर क्या हुआ, मौसम खराब हो गया और खेती भी खराब हो गई। मतलब जैसे ही इसने बेचा अपना अनाज, उसके तुरंत बाद मौसम खराब हो गया और फारफ्री जिसने सस्ते में खरीद लिया था अनाज, अब वो प्रॉफिट बनाने वाला था। माइकल की किस्मत वाकई बहुत खराब चल रही थी। उसे यकीन हो गया था कि देखना अब ये मेयर का पद भी इससे छीन लिया जाएगा और ज़रूर फारफ्री को बना दिया जाएगा इस टाउन का नया मेयर। अब एक दिन इसके पास एक कांस्टेबल आया, आके बोला सर हमारे जो टाउन के मेयर साहब हैं वो है नहीं, तो क्या आप आकर एक बूढ़ी औरत का केस संभाल सकते हो? कल वो केस देखना है सर, आप देख लीजिए। ये बोला ठीक है। अब अगले दिन इसे केस के लिए जाना था, तो इस रात इसने क्या किया, इसने देखा कि ये फारफ्री लुसिटा से मिलने आया। इसने पूरी बात जानने के लिए उन दोनों का पीछा किया। इसने चुपचाप पूरी तहकीकात की, इसे पता चला कि फारफ्री के मन में लुसिटा के लिए कुछ फीलिंग्स है। ये देखकर इसे बहुत जेलसी हुई, बहुत झटका लगा। ये चुपचाप जाकर लुसिटा के घर पर वापस बैठ गया जाके। जब लुसिटा लौट कर आई तो ये बोला अभी की अभी तुरंत मुझसे शादी करो, वरना मेरे पास तुम्हारे सारे दिए हुए लव लेटर्स हैं। तूने अगर मुझसे शादी नहीं की तो सबके सामने तुझे बदनाम करके रख दूंगा। ये दबाव में आ गई और बेहोश हो गई। इस वक्त एलिजाबेथ ने अपने फादर का एक अलग ही रूप देखा। इसने अपने फादर से कहा कि आपको इस पर इतना प्रेशर नहीं डालना चाहिए, वो बोला, मुझे अकेला छोड़ दो, और वहाँ से चला गया। अगले दिन सुबह ये गया टाउन हॉल में केस देखने के लिए जिसके लिए इसको बुलाया गया था। अब टाउन हॉल में जाकर ये देखता है कि बूढ़ी औरत ने फटे पुराने कपड़े पहने। वो एक ओल्ड वुमन थी, उससे पूछा गया, क्या तुम्हें अपनी सफ़ाई में कुछ कहना है? तो बोली हाँ बीस साल पहले मैं एक फर्मटी में वेडन पेयर में शराब सर्व करती थी। तो एक क्लर्क बोला, हुजूर, इस बात का केस से कोई ताल्लुक नहीं है। लेकिन वो औरत बोलती रही कि वहाँ एक दिन एक आदमी आया अपनी बीवी और एक बच्ची के साथ में, और उसने अपनी बीवी और बच्ची की नीलामी कर दी। उसने माइकल की तरफ़ देखकर कहा, क्यों? कुछ याद आया मेयर साहब? तो माइकल को तो चारों तरफ़ से किस्मत ने घेर लिया था। बीवी गई, बेटी गई, बिज़नेस गया, गर्लफ्रेंड गई, और अब तो मार्केट में थोड़ी बहुत इज़्ज़त बची थी मेयर के तौर पर, वो ये उतार रही थी। वो बोली, अरे ये आदमी क्या मेरा जजमेंट देगा जो खुद करप्ट है? माइकल का चेहरा बता रहा था सबको कि ये औरत जो बोल रही थी वो सच था। वो कोर्ट से उठकर चला गया और अब ये पूरे टाउन में बात फैल गई कि माइकल ने कभी अपनी बीवी और बच्ची को बेचा था। लुसिटा तक तक ये बात पहुँची तो वो सोचने लगी कि मैं कैसे आदमी से शादी करने की सोच रही थी और वो उस टाउन को छोड़कर जाने का फैसला उसने कर लिया और बाद में इसने फारफरी से शादी भी कर ली। ये कुछ नहीं कर सका। ये माइकल से बोली, आज तक जो भी खर्चा तुमने मुझ पर किया है मैं सब लौटा दूँगी। और माइकल वहाँ से गुस्से में चला गया। ये कुछ कर भी नहीं सकता था। लुसिटा की जब फारफरी से शादी हो गई, लुसिटा ने फारफरी से पूछा, क्या एलिजाबेथ भी हमारे साथ रह सकती है? इस बेचारी का रहने के लिए कोई घर नहीं है। वो मान गया, लेकिन कुछ शर्तों के साथ में। लेकिन एलिजाबेथ बेचारी नहीं रह सकती थी इन लोगों के साथ में। फारफरी से कभी इसने प्यार किया था और आज वो किसी औरत के साथ में रहेगी जो कि फारफरी की बीवी है। यहाँ उसने वो घर छोड़ दिया और अपने दम पर रहने के लिए चली गई, अपने फादर के घर के पास में। जाने से पहले लुसिटा के लिए एक नोट छोड़ दिया और पूरे टाउन में फारफरी की शादी को लेकर जो जश्न का माहौल था, खुशियाँ मना रहे थे लोग, क्योंकि फारफरी अब एक हीरो बन चुका था इस टाउन में, वो देखती हुई जा रही थी। और माइकल की स्टोरी भी इस टाउन का बच्चा बच्चा जान चुका था कि कभी उसने अपनी बीवी और बच्ची को बेचा था। और जमाखोरी वाला कांड जो उसने किया था, तो पूरा का पूरा नाम इसका मिट्टी में मिल चुका था, जो थोड़ी बहुत रेपुटेशन बाकी थी वो भी चली गई। और एलिजाबेथ को एक दिन ये भी सुनने में आया कि इसका फादर बैंकरप्ट हो चुका है, यानी इसने कर्जदारों से जो पैसा लिया था उसे और लौटा नहीं सका और दिवालिया हो गया। उसने अपने कर्जे चुकाने के लिए अपना सब कुछ बेच दिया, यहाँ तक कि अपनी गोल्ड की घड़ी भी, न जाने क्या क्या, उसका फर्नीचर, उसका दूसरा सामान, सबकी नीलामी कर दी गई, उसके घर की भी। सारे उसका साथ छोड़ चुके थे, सारे के सारे, सिवाय एक इंसान की, वो थी उसकी बेटी एलिजाबेथ, जो अपने फादर के लिए कुछ फील करती थी और अपने फादर से मिलना चाहती थी। उसने खत लिखा, एक लेटर लिखा, लेकिन उसका कोई जवाब नहीं आया। वो कहना चाहती थी अपने फादर से कि मैं आपको कभी किसी चीज़ के लिए ब्लेम नहीं करूँगी फादर। घर तो उसका बिक चुका था और अभी वो अपने मैनेजर जोब के साथ रह रहा था, छोटे से कॉटेज में उसके। जोब वही आदमी जिससे इसने कितना बुरा बर्ताव किया था, गाली दी थी, काम से निकाल दिया था, लेकिन अभी भी ये इसका वफादार था। माइकल का घर, गाड़ी, सब कुछ फारफरी ने खरीद लिया था। एलिजाबेथ को सब पता था, पूरा बिजनेस खरीद लिया था। वर्कर्स भी अब खुश थे उसके साथ में। वहाँ माइकल बोला कि अब तो मेरा शरीर और आत्मा ही बाकी है जो फारफरी ने अब तक नहीं खरीदा।
अब एक दिन एलिजाबेथ को पता चला कि इसके फादर की तबीयत बहुत ही खराब है। ये भागकर बिना किसी टाइम, बिना कोई टाइम वेस्ट किए तुरंत अपने फादर के पास गई। ये अब तक उस लड़की की शक्ल नहीं देखना चाहता था, लेकिन इन सब के बावजूद वो अपने फादर की केयर करती रही, इससे वो जल्दी से जल्दी ठीक हो गया। और अब जाकर, अब जाकर इसके मन में इसकी बेटी के लिए प्यार जागा। इसका सारा घमंड टूटा। इसने अपना घमंड छोड़कर फारफ्री के यहाँ पर नौकरी करने का फैसला किया, क्योंकि कुछ तो करना था। और उसे खबर मिली कि फारफ्री को अब मेयर बनाने वाले हैं यहाँ के लोग। उसकी आंखों के सामने फारफ्री लुसिटा के साथ निकलता था, जाता था। वो बस अपने दिन गिन रहा था, वो बस अपने दिन गिन रहा था, वो दिन गिन रहा था जिस दिन इसने कसम खाई थी कि 20 साल तक शराब नहीं पीऊंगा, हाथ तक नहीं लगाऊंगा। और एक संडे एलिजाबेथ को अपने घर के बाहर कुछ आवाजें सुनाई देने लगी। उसने जब अपनी खिड़की खोलकर बाहर झांक कर देखा तो इसके फादर ने खूब शराब पी रखी थी। 20 साल उसके पूरे हो चुके थे उसकी कसम के। दोस्तों यहाँ इस कहानी में सेल्फ डिस्ट्रक्शन की थीम को फॉलो किया गया है। यहाँ माइकल का शराब पीना उसकी प्राइड से लिंक्ड है, यानी ये शराब इसलिए पीता है ताकि खुद से नफरत कम कर सके। इसका घमंड ही था जो ये अपने से जवान आदमी को तरक्की करता बर्दाश्त नहीं कर।
अब जब से माइकल ने फिर से शराब पीना शुरू की थी, उसकी ड्रामेबाजी बढ़ गई थी। वो खुलेआम गाने बजाने लगा, तमाशे करने लगा। उसकी बेटी उसे ये तमाशे करने से रोकती थी एलिजाबेथ। वो चिल्लाकर बोलता था कि फारफ्री ने मेरा सब कुछ लूट लिया। वो मौका मिलते ही लुसिटा को भी सुनाने का एक मौका नहीं छोड़ता था। लुसिटा को उसकी बातें बहुत चुभती थी। वो सोचती थी कि आखिर मैंने ऐसा क्या गलत कर दिया इसके साथ। एलिजाबेथ पूरी कोशिश करती थी कि अपने फादर को शराब पीने से रोके और गुस्से में इसका फादर कहीं एलिजाबेथ या फारफ्री को नुकसान ना पहुंचा दे। फिर भी फारफ्री ने इसे काम पर रखा हुआ था। लेकिन फारफ्री को एक बात समझ नहीं आती थी कि ये इससे इतनी नफरत करता क्यों है, आखिर क्या किया है मैंने, फारफ्री सोचता था। फारफ्री और लुसिटा ने फैसला किया कि हम दोनों ये जगह ही छोड़कर चले जाएंगे। इस दौरान इसको मेयर बनने का ऑफर मिला। फारफ्री ने माइकल से कहा कि तुम लुसिटा के लव लेटर्स को जला दो, क्योंकि एक औरत को बदनाम करना ठीक नहीं है। वो बोला नहीं जलाऊंगा। वो ओपनली खुलेआम उसके लिखे हुए लेटर्स सबके सामने पढ़े जा रहा था। लुसिटा ने आखिर उसके हाथ जोड़कर उससे भीख मांगी कि प्लीज प्लीज मेरी मैरिड लाइफ बर्बाद मत करो। और यहां दोस्तों इस मोमेंट माइकल को खुद पे शर्म आई। आखिर वो लुसिटा से बोला कि मैं तुम्हारे सारे लेटर्स लौटा दूंगा। वो लेटर्स इसने भिजवा दिए जॉब के हाथों और कहा कि हो सके तो मुझे माफ़ कर देना। अब क्या हुआ दोस्तों, फारफ्री को टाउन का मेयर इलेक्ट कर लिया गया। खूब जश्न का माहौल था, खूब जश्न का माहौल था। इसी जश्न के माहौल में ये माइकल रॉयल पार्सनेज के रास्ते में आ गया, उनको ग्रीट करना चाहता था डायरेक्टली। तो इस फारफ्री ने उसका कोई लिहाज नहीं किया, माइकल का, उसे दूर हटवा दिया। लुसिटा भी मानती थी कि मेरे हस्बैंड को जो भी सक्सेस मिली है ये उसकी खुद की मेहनत है, माइकल का इसमें कोई रोल नहीं है। अब माइकल की यहां पर बहुत बेइज्जती हो गई थी, इंसल्ट हो गई थी। जब वो घर लौटा तो ये जॉब भी यही बातें कर रहा था कि ये हस्बैंड वाइफ कितने बदल गए, लेकिन माइकल को अभी किसी का कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा था। शायद अब की बार ये इंसल्ट उसे बहुत फील हो रही थी। आखिर ये क्या था और इसने अपनी इज्जत क्या कर ली थी? उसने फारफ्री को एक जगह बुलवाया और उससे लड़ने लगा, रेसलिंग करने लगा। उसे दबोच कर बोला कि मैंने क्या गलत किया था तेरे साथ, मैंने तेरी इतनी परवाह की, उसका ये बदला मिला मुझे। वो चाहता तो उसी वक्त फारफ्री की जान निकाल सकता था गर्दन दबा के, लेकिन उसने उसे छोड़ दिया। फारफ्री वहाँ से चला गया, लेकिन ये वहीं बैठा सोचता रहा। वहाँ डॉक्टर ने एलिजाबेथ, जो कि लुसिटा के घर पर थी, डॉक्टर ने एलिजाबेथ को बताया कि लुसिटा प्रेग्नेंट है। फारफ्री ने दूसरी तरफ़ फैसला कर लिया था कि वो इस टाउन को छोड़कर चला जाएगा, भाग जाएगा। माइकल घर पहुँचा, देखा कि एलिजाबेथ घर पर नहीं है। उसे पता चल चुका था कि लुसिटा बीमार है और वो उसके पास में है। फारफ्री तो अपनी जान बचा के भागना चाह रहा था। ये उसके घर पहुँचा फारफ्री के और एलिजाबेथ से पूछा, कैसी हालत है लुसिटा की? यहाँ इस माइकल को लगा, भले ही बायोलॉजिकली ये मेरी बेटी नहीं है। कौन? एलिजाबेथ। ये मेरी बेटी नहीं है, लेकिन फिर भी ये मेरी बेटी है। तुरंत अपने घर लौट गया। ये घर पहुँचा तो जो इससे बोला कि आपके बारे में कोई पूछ रहा था। अब इसी बीच एक दुख की खबर आई कि लुसिटा की डेथ हो चुकी थी। लुसिटा की डेथ के पहले फारफ्री उसके पास आया था, पूरी रात उसके पास में था, लेकिन आखिर लुसिटा गुजर गई। एलिजाबेथ उसकी डेथ के बाद घर आई, आकर अपने फादर को न्यूज़ दी कि लुसिटा मर चुकी है। माइकल को पहले ही पता थी ये बात, वो सो गई आते ही। माइकल ने पहली बार अपनी बेटी के लिए ब्रेकफास्ट बनाया था, इंतज़ार कर रहा था उसके जागने का। शायद अब इसे इस दुनिया में बस इसकी बेटी ही प्यारी थी। तभी दरवाजे पर किसी की दस्तक हुई, जो उसे पहले भी पूछने आया था। ये कौन था? ये था रिचर्ड न्यूसन, एलिजाबेथ का असली फादर, जो अभी मरा नहीं था। उसे देखते ही माइकल का रोम रोम बाल बाल खड़ा हो गया। उसने मरने का नाटक इसलिए किया था क्योंकि सुजन के साथ खुश नहीं थी। वो चाहता था कि वो अपने असली पति के पास, माइकल के पास वापस लौट जाए। अब जब इसे पता चला है रिचर्ड न्यूसन को कि सुजन की डेथ हो चुकी है, तो वो अपनी बेटी एलिजाबेथ को लेने आया है। अब माइकल का एक ही सहारा उसकी बेटी, जिसे वो खोना नहीं चाहता था। वो बोला न्यूसन को देखकर कि एलिजाबेथ तो मर गई, एलिजाबेथ तो मर गई, उसे अपनी माँ के बगल में दफना दिया गया है। न्यूसन को यह सुनकर बहुत दुख हुआ और वो वहाँ से चला गया। अब माइकल को पता था कि आज नहीं तो कल इस आदमी को पता ज़रूर चलेगा कि इसकी बेटी ज़िंदा है, तो ये लौट कर ज़रूर आएगा। और न्यूसन का तो छोड़ो, अगर एलिजाबेथ को पता चलेगा तो क्या होगा कि इसका फादर, असली फादर ज़िंदा है। वो घर लौटा, ब्रेकफास्ट किया एलिजाबेथ के साथ। उसे डर था कि न्यूसन ज़रूर इसे ले जाएगा। हर बार ऐसा ही होता है, जिनको भी मैं प्यार करता हूं अपनी ज़िंदगी में वो मुझसे दूर चले जाते हैं। उसने एक दफ़ा अपनी बेटी से पूछा, क्या तुम्हें मिरेकल्स पर भरोसा है, चमत्कारों पर? वो अपने फादर का सीरियस फेस देखने लगी और बोली, पापा मैं हमेशा आपके साथ रहूँगी। वो बोला, लेकिन मुझे समझ नहीं आता तुझसे कैसे माफ़ी मांगू। वो बोली, वो सब तो मैं भूल भी गई। उसे चिंता थी कि न्यूसन अभी भी तलाश कर रहा है अपनी बेटी की, और ये जिंदा है तो सिर्फ एलिजाबेथ की वजह से। और दोस्तों, ये कभी नहीं चाहता कि फारफ्री उससे अब उसकी बेटी भी छीन ले, क्योंकि ले दे के उसके पास बस यही रह गई थी। पहले भी काफ़ी कुछ छीन चुका है फारफ्री उससे, और वो नहीं चाहता कि न्यूसन आकर अपनी बेटी को ले जाए। किसी भी तरह से वो एलिजाबेथ से दूर नहीं होना चाहता। और इसी बीच इसने क्या नोट किया कि एलिजाबेथ और फारफ्री का मिलना जुलना बहुत हो रहा था, लेकिन इसने फैसला किया कि अब की बार नहीं, अब नहीं रोकूँगा। वो दोनों बहुत करीब आ गए थे। एलिजाबेथ को जरा सा भी अंदाजा नहीं था कि माइकल इस मोमेंट क्या फील कर रहा था।
उसे यह था कि उसकी बेटी अगर उसे सच में मानती होगी तो खुद उसकी मानसिक पीड़ा समझेगी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। उसे समझ आ गया था कि उसकी बेटी आज भी उसे उसकी लव लाइफ की एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम की तरह देखती है। और आखिर रिचर्ड न्यूसन भी वापस आ गया था। उसे पता चल गया था कि उसकी बेटी जिंदा है। और उस वक्त न जाने ये माइकल कहाँ अचानक गायब हो गया, ये टाउन छोड़कर चला गया। और इसके बाद रिचर्ड न्यूसन अपनी बेटी से मिला, उसे पूरा सच बताया। बहुत इमोशनल सीन था जब एक बाप इतने लंबे समय बाद अपनी बेटी से मिला। ये रिचर्ड न्यूसन इसका असली बाप था, पारफ्री ने ही एलिजाबेथ को इसके असली बाप से मिलवाया। वो बोला कि माइकल मुझसे बोला बेटी कि तू मर गई। ये सुनकर एलिजाबेथ को बड़ा गुस्सा आया माइकल पर। और इसके बाद रिचर्ड न्यूसन ने खुद कहा कि मैं तुम्हारी और फारफ्री की शादी करवाऊंगा। और इस शादी को रखा गया फारफ्री के घर पर। यहाँ माइकल जो टाउन छोड़कर चला गया था वो लौटा वेडन प्रायर्स में वापस, जहां उसने 25 साल पहले अपनी बीवी और बच्ची को बेचने का पाप किया था। सोचने लगा कि यह सजा मिली है उसे अपनी बीवी और बच्ची को बेचने की। वो रोता रहा, पछताता रहा और वहीं पहुंच गया जहां 25 साल पहले ये एकदम अकेला था और आज भी एकदम अकेला है। वहीं उसे खबर मिली कि कास्टर ब्रिज के मेयर की फिर से शादी हो रही है, फिर से शादी कर रहा है कास्टर ब्रिज का मेयर। तो इसने सोचा कि अपनी बेटी की शादी में तो जाऊंगा। और उस शाम ये आया अपने फुटे पुराने कपड़े पहनकर, जो इकलौते इसके पास थे, और थोड़े से पैसे, जिससे अपनी बेटी के लिए एक बर्ड इसने खरीदा, एक छोटा सा पक्षी की गिफ्ट दूंगा। लेकिन आंखों में एक शर्म थी। एक नौकर को भेजकर ये पीछे के दरवाजे से अंदर एंटर हुआ। उसने एलिजाबेथ को बुलवाया जो कि डांस कर रही थी। वो वहां पर आई और उसे देखते ही उसे गुस्सा आया। वो बोली कि क्या कमी रही थी मेरी केयरिंग में जो आपने ऐसा किया? क्यों बोला मेरे फादर को कि मैं मर चुकी हूं? और वो चुपचाप सुनता रहा। बस एक बार उसने माफी मांगी, वो उसे सुनाए जा रहे थे। और वो बोला कि बेटी मैं तेरी खुशी बिगाड़ने के इरादे से नहीं आया। और उसने कोई सफाई दिए बिना एक कसम खाई कि बेटी मरने तक तुझे अपना चेहरा नहीं दिखाऊंगा। और वो चुपचाप वहां से चला गया। इस बात को एक महीना गुजर गया एलिजाबेथ की शादी को। फिर उसे एक महीने बाद एक पक्षी पिंजरे में मरा हुआ मिला। उसे मिला वो पक्षी जो माइकल उसके लिए एक गिफ्ट लाया था, वो वहीं भूल गया था। वो पक्षी इसलिए था ताकि वो अपनी बेटी से माफी मांग सके, एक शांति कायम कर सके। उस पक्षी को देखने के बाद उसने सोचा कि मुझे अपने फादर को ढूंढना होगा, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। माइकल मर चुका था। मरने से पहले वो बहुत बीमार और कमजोर हो चुका था। उस वक्त इस एबल ने उसकी सेवा की थी। एबल कौन? जिसको इसने नंगा किया था कभी। एबल बोला कि मरने से पहले इसकी इच्छा थी कि एलिजाबेथ को मेरी डेथ के बारे में ना बताया जाए, क्योंकि मेरे पास जाते जाते उसे देने के लिए कुछ भी नहीं है। एलिजाबेथ को इस मोमेंट वाकई बहुत बुरा लगा कि एक लास्ट टाइम साफ दिल लेकर वो आदमी इससे मिलने आया था और उस वक्त भी इसने उसकी इंसल्ट कर दी।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर ली है तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये कहानी समझ में आई होगी। थोड़ी इमोशनल स्टोरी है। ऐसे ही बहुत सारी नॉवेल्स है Thomas Hardy की, मैंने सब कवर कर रखी है। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।